Friends, welcome back to my channel TheMauryaAFTClasses. आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यदि कोई GST में न्यूली रजिस्टर्ड यदि कोई पर्सन है तो उसे कौन-कौन सा GST फॉर्म फाइल करना है, GST फाइल करने के लिए उसको क्या टाइम लिमिट दी गई है GST के एक्ट में, और उसमें क्या-क्या Information उसे उस GST फॉर्म में सबमिट करनी होगी। क्योंकि हर एक टैक्स पेयर के सामने यही क्वेश्चंस होता है कि यदि उसने रजिस्ट्रेशन करा रखा है, यदि वो खुद से रिटर्न फाइल करना चाहता है तो उसके लिए वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। लेकिन यदि कोई व्यक्ति किसी प्रोफेशनल से अपना रिटर्न फाइल कराता है तो उसे कोई भी टेंशन, टेंशन लेने की कोई बात ही नहीं है। तो आज हम बात करने वाले हैं कि आपको क्या-क्या GST फॉर्म फाइल करना होगा और उसे कब फाइल करना है, उसमें क्या-क्या Information आपको सबमिट करनी है। तो चलिए फ्रेंड्स, हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, हम पांच पॉइंट इस वीडियो में डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला है types of GST form return statement. Second point है हु हैज़ टू फाइल, इसे किसे फाइल करना है इन सारे फॉर्म्स और रिटर्न को। और तीसरा पॉइंट है कि इसमें क्या Information आपको प्रोवाइड करनी है। चौथा है कि व्हेन टू फाइल, मतलब इस, इस फॉर्म को कब फाइल करना है आपको। पांचवा लास्ट पॉइंट है कि due date of filing, उसका लास्ट डेट क्या है जिस डेट तक आपको इस रिटर्न को या स्टेटमेंट या रिटर्न को फाइल करनी है। सो, पांच पॉइंट हम डिस्कस करने जा रहे हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि यदि आप इस चैनल पर नए हैं फ्रेंड्स तो TheMauryaAFTClasses को जरूर सब्सक्राइब करें। Hit the bell icon to get the notification of new video. So friends, चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो पहला जो GST का फॉर्म या रिटर्न या स्टेटमेंट होता है उसको GSTR 1 बोलते हैं। यदि आप GST में रेगुलर में यदि आपने रजिस्ट्रेशन करा रखा है तो रेगुलर में रजिस्ट्रेशन कराने वाले सारे व्यक्तियों को, पर्सन्स को GSTR 1 quarterly basis पे और monthly basis पे फाइल करना पड़ता है। quarterly, quarterly basis पे GSTR वो लोग फाइल करते हैं जिन्होंने QRMP scheme को ऑप्ट किया हुआ है। यदि आपने QRMP scheme को ऑप्ट किया है तो आप quarterly basis पे GSTR 1 को फाइल करेंगे। बाकी सारे टैक्स पेयर monthly basis पे फाइल कर, करेंगे। That should be filed every registered taxpayer and it contains the details of out, all outward supplies, that is sales. तो GSTR 1 में जितनी भी सेल्स आप करते हैं उसकी सारी डिटेल्स इसमें आती हैं। सारा डिटेल्स जो आपके थ्रू सेल हुआ है वो सारा सेल का फिगर इसमें रिपोर्ट किया जाता है। इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक GST में रजिस्टर्ड टैक्स पेयर्स की है, वो सारा डिटेल इसमें डालेगा। अब नेक्स्ट जो होता है GST का फॉर्म, वो होता है GSTR 2A। GSTR 2A एक ऑटो जनरेटेड स्टेटमेंट होता है जो GST के पोर्टल पे जनरेट होता है और ये जनरेट होता है इस GSTR 1 से। GSTR 1 में जो भी Information दी जाती है, इनवॉइस, इनवॉइस का डेट, किस पर्सन से आपने माल परचेस किया हुआ है, उसकी वैल्यू क्या है, वो सारी डिटेल GSTR 2A में दिख जाती हैं। GSTR 2A एक डायनेमिक फॉर्म होता है, इसमें जो भी कुछ भी Information होती है उसको बदला जा सकता है।
आपने किसी भी सप्लायर से यदि माल परचेस किया है तो वो सप्लायर की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो इनवॉइस को GSTR 1 में अपलोड करे, या तो GSTR 1 में करे, IFF के थ्रू करे, क्योंकि जो लोग QRMP scheme में ऑप्ट किए हैं उनको कोई भी इनवॉइस यदि बी टू बी इनवॉइसेस यदि सबमिट करनी है तो वो IFF के थ्रू सबमिट करते हैं। तो जो भी Information आपने दी तो वो सप्लायर क्या करेगा कि इस Information जब भी सबमिट करेगा तो GSTR 2A में Information आकर के रिकॉर्ड हो जाएगा, जनरेट हो जाएगा। तो आप क्या करोगे, आप, आपने माल परचेस किया है तो आप जो है GSTR 2A को एक बार वॉच करोगे, उसमें सारा डिटेल जो है अपने रिकॉर्ड से मिलाओगे, ठीक है। यदि कोई गलती होती है GSTR 2A में आपके सप्लायर से एंड से, तो आप तुरंत उसको कॉल करके अपने GSTR 2A में जो भी Information उसको सुधार सकते हो। तो GSTR 2A में जो भी Information दी होती है बेसिकली इनपुट टैक्स क्रेडिट के लिए दिया जाता है कि आपकी इतनी इतनी परचेस की गई है और इस पे इतना टैक्स आपका बन रहा है, आपने आपका सप्लायर ने इतना टैक्स पेमेंट किया है और इतनी इनपुट टैक्स क्रेडिट आपको मिलनी है। तो GSTR 2A को केवल रीड आप कर सकते हैं और इसके basis पे आप इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम नहीं कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। GSTR 2A में जो Information आती है GSTR 1 से आती है, IFF के थ्रू आती है। GSTR 5 जो लोग सबमिट करते हैं, GSTR 6, GSTR 7, GSTR 8, ये सारे फॉर्म्स जैसे ही फाइल होते हैं, जैसे ही सेव होते हैं या सबमिट होते हैं, Information GSTR 2A में आकर के रिकॉर्ड हो जाती हैं। अब GSTR 2B की बात करते हैं। GSTR 2B एक month wise auto drafted statement for regular tax payer. GSTR 2B में जो Information है वो GSTR 1 से आती है, मैंने बताया। GSTR 2A में भी वहीं से आती है, GSTR 2B में भी वहीं से आती है। लेकिन GSTR 2B में शर्त यह है कि आपको GSTR 1 file किया कर देना चाहिए। यदि आप GSTR 1 file किए हुए हैं तभी आपके GSTR 2B में फाइनल डेटा आके ऑटो ऑटो अपडेट हो जाएगा। तो GSTR 2B में इनपुट टैक्स क्रेडिट आपकी कितनी बन रही है वो सारा डिटेल आपका आएगा। उसमें eligible input tax credit, ineligible input tax credit की डिटेल उसमें दिखेगी। उसके basis पे आप इनपुट टैक्स क्रेडिट को क्लेम कर सकते हैं, अपने टैक्स लायबिलिटी को आप एडजस्ट करा सकते हैं। तो GSTR 2B month wise auto drafted statement for regular tax payer, चाहे आप QRMP scheme में ऑप्ट किए हो या ना किए हो, GSTR 2B में डाटा आपका आएगा। जैसे ही आपका सप्लायर GSTR 1 में डाटा सेव करेगा, इसमें दिख-, दिखना चालू हो जाएगा। तो it provides eligible और ineligible input tax credit each month. हर एक महीने आपको GSTR 2B में इनपुट टैक्स क्रेडिट दिखेगी। सोर्स ऑफ Information अगेन वही है जो हमने ऊपर डिस्कस किया, लेकिन इसमें GSTR 1 IFF ये फाइल किया होना चाहिए। यहाँ पे क्या था, सेव होगा या सबमिट होगा तो, तो GSTR 2B में Information दिखेगा, लेकिन GSTR 2B के लिए आपको GSTR 1 file करना mandatory है, GST IFF file करना mandatory है। GSTR 5, GSTR 6 ये सारे फॉर्म्स फाइल होने चाहिए तभी 2B में डाटा अपडेट होगा, ऑटो अपडेट। अब आते हैं GSTR 3B क्या होता है। तो GSTR 3B it is a consolidated summary return of inward.
तो GSTR 2B में मैंने बताया कि जो भी आप परचेस करोगे उसका सारा डिटेल आपके GSTR 2B में दिखेगा, यानी आपकी इनपुट टैक्स क्रेडिट उसमें दिखेगी। वहाँ से डाटा जो है ऑटो पॉपुलेट होकर के GSTR 3B में चला जाता है, ठीक है। तो वहाँ पे इनपुट टैक्स क्रेडिट आपकी दिख जाती है। सेकेंडली GSTR 1 जब आप फाइल करते हो, आप भी किसी कस्टमर को माल बेचोगे, तो जब आप GSTR 1 file करोगे तो आपका जो भी आउटपुट टैक्स लायबिलिटी बनेगा वो भी GSTR 3B में जाके ऑटो पॉपुलेट हो जाता है, ठीक है। तो फाइनल जो है GSTR 3B में टैक्स की लायबिलिटी कैलकुलेट होकर के आ जाती है और उस टैक्स लायबिलिटी को आपको GSTR 3B में पेमेंट करना होता है। तो GSTR 3B in other words it is a tax liability statement, इसको आप टैक्स लायबिलिटी स्टेटमेंट भी बोल सकते हैं। GSTR 3B again जैसे GSTR 1 monthly basis पे होता था वैसे GSTR 3B भी monthly basis पे फाइल किया जा सकता है। ऐसे टैक्स पेयर जो QRMP scheme को ऑप्ट नहीं किए हैं वो फाइल कर सकते हैं। सिमिलरली जो लोगों ने QRMP scheme को ऑप्ट किया है वो लोग GSTR 3B को quarterly basis पे भी फाइल कर सकते हैं। भाई एक एग्जाम्पल से समझने की कोशिश करते हैं। A supplied goods to B for rupees ten thousand, charge twelve hundred CGST, twelve hundred SGST। अब इसमें देखिए ए ने बी से, ए ने बी को सप्लाई किया, अब उससे क्या कलेक्ट किया, बारह सौ रुपये CGST, बारह रुपये SGST। उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या बनती है, ए जो है बी को जो सप्लाई किया वो आउटवर्ड सप्लाई मानी जाएगी और बी क्या करेगा, ए को बारह हज़ार चार सौ रुपये का पेमेंट करेगा, जिसमें कि CGST बारह सौ इंक्लूड है और SGST बारह सौ रुपये इंक्लूड है। अब ए की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है कि ये GSTR 1 को क्या करे, फाइल करे, सेव करे और सबमिट करे। यदि ये तीनों करता है तो GSTR 2A में इंफॉर्मेशन जो है दिखने लगेगी। आप बी जो है उस इंफॉर्मेशन को पढ़ सकता है कि मैंने कितने का माल परचेस किया, उसकी वैल्यू क्या है, सारी डिटेल GSTR 2A में प-, वो पढ़ सकता है। रीड ओनली केवल स्टेटमेंट होता है, उसमें चेंजेस कुछ नहीं हो सकता है। यदि कोई गलती होगी तो वो ए को जो है इंटीमेट करके उस गलती को सुधार सकता है, ठीक है। तो अब इसने फाइल कर दिया तो इसमें दिखने लगेगा। इसके बाद if GSTR 1 is filed, अब क्या है, GSTR 1 में फाइल, अ, डाटा सेव हो गया, सबमिट हो गया। अब फाइनली जब GSTR 1 file हो जाता है तो GSTR 2B क्या हो जाता है, ऑटो ड्राफ्टेड हो जाता है, यानी GSTR 1 से डाटा उठ करके GSTR 2B में दिखने लगता है और इसमें एलिजिबल और इनएलिजिबल ITC दिखने लगती है। यानी बी के GSTR 2B में एलिजिबल और इनएलिजिबल ITC दिखने लगेगी, जिसमें CGST 1200, SGST 1200 इसको यहाँ पे दिखने लगेगा। इसके बाद बी ने क्या किया, सी को सप्लाई किया, तो बी के लिए तो आउटवर्ड टैक्सेबल सप्लाई हो जाएगी। तो अब सी ने क्या किया, बी को जो है पेमेंट कर दिया चौदह हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये, ठीक है। तो अब बी की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो अपना टैक्स लाइबिलिटी का पेमेंट करे, उसके पहले उसको GSTR 1 file करना है। तो GSTR 1 उसने जब फाइल किया तो उसका जो आउटपुट टैक्स लायबिलिटी वो GSTR3B में चला गया, ठीक है। तो GSTR3B में टोटल टैक्स लायबिलिटी अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये दिखेगी, जिसमें कि CGST चौदह सौ चालीस रुपये, SGST चौदह सौ चालीस रुपये, अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये टैक्स लायबिलिटी दिखा। और इधर से GSTR 2B से जो डाटा है वो अपडेट हो, हो करके GSTR 3B में चला आया, यानी जो भी आपने परचेस किया उसकी समरी भी GSTR 3B में आकर के दिखने लगी कि आपने, आपको टोटल ITC चौबीस सौ रुपये अवेलेबल है, वो भी GSTR 3B में दिखने लगेगा। तो इधर से जो भी ITC का अमाउंट है चौबीस सौ, इधर टैक्स लायबिलिटी का अट्ठाईस सौ अस्सी रुपये, दोनों को माइनस करने के बाद चार सौ अस्सी रुपये नेट पेमेंट आपका दिखेगा जो आपको पेमेंट करना होगा। इसके बाद friends due date of filing return, अब रिटर्न को फाइल करने की ड्यू डेट क्या होती है? It is based on your turnover, जो आपका टर्नओवर है उसके बेसिस पे ड्यू डेट आपका डिटरमाइंड होता है। तो टर्नओवर के केस में क्या है कि turnover business with sales of up to rupees five crore have an option to file quarterly return under the QRMP scheme. जैसे हमने ऊपर अभी डिस्कस किया था कि GSTR 1 QRMP scheme को जो लोग ऑप्ट नहीं किए वो monthly basis पे फाइल करेंगे। तो QRMP scheme ऐसे लोगों के लिए है जिनका कि टर्नओवर फाइनेंशियल ईयर में पाँच करोड़ तक है, वो लोग QRMP scheme को ऑप्ट कर सकते हैं। तो जो लोगों ने QRMP scheme को ऑप्ट किया हुआ है वो लोग GSTR 1 monthly basis पे नहीं फाइल करके वो लोग quarterly basis पे फाइल करेंगे, और quarterly basis पे जो फाइल करेंगे उसका जो due date होगा thirteenth of the month after the end of the quarter. जैसे अप्रैल मई जून का जो quarter है उसके लिए यदि आप अपना GSTR 1 file कर रहे हैं तो मई के तेरह मई तक आपको QRMP scheme में GSTR 1 file करनी है, ठीक है। अब those person who have not opted QRMP scheme, जिन्होंने QRMP scheme को ऑप्ट नहीं किया है, तो कौन लोग ऑप्ट नहीं करेंगे? अब जिनका, जिनका की टर्नओवर पाँच करोड़ के ऊपर चला गया वो भी QRMP scheme को ऑप्ट नहीं कर सकते। जैसे नीचे लिखा हुआ है, whereas those taxpayer who do not opt for QRMP scheme और have the total turnover above rupees five crore must file return every month, ठीक है। जिनका पाँच करोड़ के ऊपर टर्नओवर है और जिन्होंने QRMP scheme को ऑप्ट नहीं किया है, मतलब उनको ऑप्ट करने की फैसिलिटी दी गई थी लेकिन उन्होंने ऑप्ट नहीं किया, तो उस ऐसे taxpayers क्या करेंगे, GSTR 1 को monthly basis पे फाइल करेंगे और monthly basis पे नेक्स्ट मंथ के इलेवेंथ तक उनको GSTR 1 file करना है, यानी इलेवेंथ जो डेट है वो due date है। जैसे मई का आप फाइल कर रहे हैं तो मई का जून में ग्यारह तारीख तक आपको GSTR 1 file करना है। तो ये क्लियर हो गया GSTR 1 को फाइल करने के लिए। इसी तरीके से इनवॉइस फर्निशिंग फैसिलिटी है GSTR 1 का ही एज ए कॉपी है, मतलब जो लोग QRMP scheme को ऑप्ट किए हैं वो लोग GSTR 1 के जगह पे आईएफएफ हर महीने फाइल करेंगे, यानी कि दो महीने तक quarter, quarterly तो GSTR 1 file होगा, लेकिन जो फर्स्ट और सेकेंड मंथ में उनको इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी दी गई है GST पोर्टल पे, कि, क्योंकि वो अपना बी टू बी जो भी इनवाइसेस है वो इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी में अपना सबमिट कर सके, तो उसका due date है by thirteen of the next month. तो बी टू बी इनवाइसेस के लिए तेरह तारीख तक वो अपना इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी के तहत वो लोग इनवाइस को अपडेट कर सकते हैं। और जो इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी में जो भी इनवाइसेस अपडेट होते हैं उसका जो टैक्स का पेमेंट होता है वो 25 तारीख तक, यानी उसी महीने के 25 तारीख तक उन्हें टैक्स का पेमेंट करना है। टैक्स पेमेंट के लिए दो मेथड है, सेल्फ असेसमेंट मेथड और फिक्स टर्नओवर मेथड। तो दोनों का मेथड हमने डिस्कस किया अपने वीडियो में, आप जाके देख सकते हैं चैनल पे। और ये जो इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी है ये ऑप्शनल है, मतलब आप चाहें तो इसको कर सकते हैं, अदरवाइज आप मतलब जब GSTR 1 quarterly basis पे फाइल करेंगे चौथे महीने में, तो उस टाइम पे ही अपना तीनों महीने का जो भी सेल्स डाटा है उसको आप सबमिट कर सकते हैं वहाँ पे और फाइल कर सकते हैं। तो ये ऑप्शनल है, ये इनवाइस फर्निशिंग फैसिलिटी आप चाहें तो कर भी सकते हैं, चाहें तो नहीं भी कर सकते हैं। तो इसके बाद आते हैं GSTR 3B। GSTR 3B का due date क्या है? तो new due date for GSTR 3B filing, जिसका टर्नओवर पाँच करोड़ के ऊपर है उनका due date है बीस तारीख, हर महीने के बीस तारीख, यानी कि जिस महीने आपने टर्नओवर जनरेट किया उसके अगले महीने के बीस तारीख तक आपका due date है GSTR 3B filing का। जिसका टर्नओवर पाँच करोड़ के नीचे है, जिन्होंने कि QRMP scheme को ऑप्ट नहीं किया है, ठीक है, दो लोग हैं जिसका टर्नओवर पाँच करोड़ के नीचे है, उनको QRMP scheme दिया गया था, उन्होंने ऑप्ट नहीं किया, तो उस केस में उनको GSTR 3B monthly basis पे फाइल करना होगा। तो monthly basis में दो due date है, एक twenty second of every month और दूसरा twenty fourth of every month. तो इसमें देखिए स्टेट्स, कौन सा स्टेट्स आपका अप्लीकेबल है, आप इस लिस्ट में देख सकते हैं। देखने के बाद आपका due date वहां से क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अब जिन्होंने QRMP scheme को ऑप्ट कर लिया है, पाँच करोड़ के नीचे है तो उनको QRMP scheme मिला था ऑप्ट करने के लिए, उन्होंने ऑप्ट कर लिया। तो जो लोग ऑप्ट कर चुके हैं उनका due date देखिए ये है, for those who have opted QRMP scheme the due date is twenty two and twenty fourth of the month following every quarter. मतलब quarter जब एंड होगा आपका तो उसके अगले महीने की बाईस और चौबीस तारीख तक का आपको डेट दिया गया है। तो बाईस तारीख तक का डेट ऐसे taxpayer के लिए जो कि इस स्टेट्स में आते हैं, और चौबीस तारीख ऐसे taxpayer को जो कि इस स्टेट्स को बिलोंग करते हैं, ठीक है। तो एक quarter एंड होने के अगले महीने फाइल होगा यदि आपने QRMP scheme opt किया है, और यदि नहीं आपने ऑप्ट किया तो monthly basis पे आपको ये जो दोनों डेट दिया हुआ इसमें फाइल करना है। लेकिन पाँच करोड़ के ऊपर टर्नओवर होगा तो आपको बीस तारीख तक सबमिट करना है, ठीक है। तो तीन डेट हैं, बीस, बाईस और चौबीस।
सो GST portal पे फ्रेंड्स इस तरीके से आपको फॉर्म दिखते हैं, GSTR 1, GSTR2A, GSTR2B, GSTR3B। GSTR 1 के लिए आप यदि QRMP scheme में यदि आपने ऑप्ट नहीं किया तो GSTR 1 को आप monthly basis पे फाइल करेंगे।
और इसमें सारा डिटेल आपने जो भी सेल किया है उसका सारा डिटेल आप GSTR 1 में सबमिट करेंगे। और यदि आपने QRMP scheme को ऑप्ट किया है तो आई I F F में आप डाटा को उसमें सबमिट करेंगे, इनवॉइस अपडेट करेंगे। GSTR 1 जैसे ही अपडेट होता है या I F F जैसे ही अपडेट होता है, फाइल होता है, तो GSTR 2A में सारा डेटा आ जाता है और आप इसको, ये केवल व्यू पर्पस के लिए होता है, आप इसको केवल देख सकते हैं, इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है। चेंजेस सप्लायर के एंड से होता है। यदि कोई भी इनवॉइस में कोई मिस्टेक हो गई तो आप अपने सप्लायर को बोलेंगे तो वो डाटा इसमें मॉडिफाई कर सकता है। तो टू ए को आप जो है वॉच कर सकते हैं, इसको देख के अपना डाटा मिला सकते हैं। फाइनल टू बी चौदह तारीख को ये ऑटो ड्राफ्ट हो जाता है, यानी GSTR 1 से या I F F से डाटा उठ करके GSTR 2B में ऑटो ड्राफ्टेड हो जाता है। चौदह हर महीने के चौदह नेक्स्ट मंथ के चौदह तारीख तक आप टू बी को देख सकते हैं, अपना eligible input tax credit, ineligible input tax credit आप इसमें टू बी में मिला सकते हैं। Monthly return three B, G S T R three B monthly return भी फाइल होता है, quarterly basis पे भी फाइल होता है। QRMP scheme वालों को थ्री बी quarterly basis पे फाइल करना है तो हर एक एंड के quarter के अगले महीने में थ्री बी फाइल करना है। तो थ्री बी में देखिए ये सारे डेटा इसमें आ जाते हैं। GSTR 1 से डेटा उठ करके मानी कि जो भी आपने सेल किया उसकी टैक्स लाइबिलिटी आपकी GSTR 3B में ऑटो अपडेट हो जाती है। सिमिलरली जो आपने परचेस किया है उसकी इनपुट टैक्स क्रेडिट, यदि कोई एलिजिबल इनपुट टैक्स क्रेडिट है तो वो सारा आईटीसी यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। तो इन दोनों का आउटपुट टैक्स लाइबिलिटी और इनपुट टैक्स क्रेडिट, इन दोनों का जो भी नेट अमाउंट होता है वो थ्री बी में आपको फाइल करना होता है, पेमेंट करना होता है टैक्स का। टैक्स का पेमेंट आप जब करते हैं तो थ्री बी को आप फाइल कर सकते हो। इस तरीके से प्रोसेस चलता है दोस्तों। So friends thank you so much. यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करिएगा। Thank you so much.